नमस्कार दोस्तों, plumber mind के इस चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त अर्जुन सिंह और आज हम बात करेंगे कि मान लीजिए किन्हीं दो फिटिंग के बीच में अगर जो पाइप का टुकड़ा हमें नापना होता है तो वो कहाँ से और किस हिसाब से हम उसको नापते हैं। तो चलिए सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और इस चैनल के अलावा हमारे दो चैनल और हैं, electrical mind और HTMT, वहाँ पे भी जाके आप अच्छे अच्छे वीडियो प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए अभी समझाते हैं कि ये जो फिटिंग्स है, इस साइड में सॉकेट है, ठीक है, वाई है ये, वैसे YT है, इस साइड में सॉकेट वाला मुंह है और इस साइड में नॉन सॉकेट है। तो यहाँ से और इसके बीच का एक पाइप का टुकड़ा अगर हम काटते हैं तो उसका मेजरमेंट हम कैसे करेंगे। तो बहुत से लोग हैं जो गलती कर देते हैं, जो यहाँ से लेके और इस एंड तक या फिर यहाँ तक उसको नाप लेते हैं, फिर बाद में उनको वो छोटा पड़ता है। तो बहुत से नए plumber जो हमारे हैं उनको छोटी छोटी बातें समझने के लिए इस चैनल के साथ में ज़रूर जुड़ना चाहिए। <clears throat> अगर हम इतना टुकड़ा नापते हैं तो हमें हमेशा याद रखें, आप इस छोर से इंची टेप लगाएं और यहाँ तक आप इंची टेप लेके आएँ, क्योंकि ये जो इतना मुंह है, कोई भी पाइप होगा या फिर सॉकेट होगा, उसमें इतना हिस्सा आएगा ही आएगा। और उसके बाद में <clears throat> इसके अंदर वाला हिस्सा भी हमें नापना होता है। तो ये साइज़ अभी 75 है, 75 mm है, लेकिन आप इसको आगे से ये मान के चले 110 mm, 90 mm या फिर 160 mm पे भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे <clears throat> जो आप देख रहे हैं, यहाँ से नापना है अपने को और यहाँ तक। तो अगर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ तक मैं इसको नापूंगा, इससे थोड़ा सा पीछे ये देखिए तकरीबन 11.5 इंच, सॉरी 12.5 इंच आ रहा है यहाँ पे। <clears throat> ये हमने स्टार्ट यहाँ से किया है और ये यहाँ पे 12.5 इंच, ये वाला हिस्सा 12.5 इंच तक हम इसको टुकड़े को काटेंगे, तब जाके ये अपनी जगह पे रहेगा। और यहाँ पे फिट होने के बाद में सॉकेट वाला हिस्सा फिट हो जाएगा इसके ऊपर और नॉन सॉकेट हो जाएगा इसके अंदर, तब हमारा जो एरिया है वो इतना ही आएगा। तो बहुत से लोग हैं जो यहाँ से लेके यहाँ तक भी नाप लेते हैं और यहाँ से लेके यहाँ तक नापने से गलती हो जाती है उनके पास में। अगर छोटा करता है तो फिर वो पीछे करता है, पीछे करते ही ये वाला शेप जो है इसका चेंज हो जाता है, आगे जो फिटिंग लगेगी वो आगे पीछे लगेगी। तो आज की ये बात समझ में आ गई होगी, आशा करता हूँ। अगर आपको चैनल अच्छा लग रहा है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।